Good morning everyone. Let's talk about UPSC Prelims and RBI together. बहुत सारे स्टूडेंट्स आजकल व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे या फिर यूट्यूब की वीडियोस पे मुझसे पूछ रहे हैं कि sir prelims is about to come, UPSC का, आरबीआई का फेज़ वन भी आने वाला है, nobody knows when is it going to happen. Expectation है फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में हो जाना चाहिए, बट अगर नहीं होता है तो फिर UPSC Prelims और आरबीआई बहुत क्लोजली हो सकते हैं एक हफ्ते दो हफ्ते के गैप में। तो अगर दोनों साथ में होते हैं, आसपास होते हैं, तो फिर किस तरह से how do you manage UPSC Prelims and RBI together, इन दोनों को किस तरह से आपको साथ में रख के तैयारी करनी है, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। अब इन दोनों की अगर आपको साथ में तैयारी करनी है, any smart person would first try to understand कि क्या-क्या ओवरलैपिंग एरियाज हैं जो मैं एक एग्जाम की तैयारी से दोनों एग्जाम में कवर कर सकता हूं। तो वो ओवरलैप्स पहले फिगर आउट कर लेने चाहिए आपको टू अंडरस्टैंड कि कहां पे मैं अपना एफर्ट बचा सकता हूं। First of all current affairs, phase two का जो करंट अफेयर्स है आरबीआई का, that is 80-90% overlapping with UPSC current affairs. जो भी आप विजन की डॉक्यूमेंट पढ़ते हो, आईएएस पार्लियामेंट पढ़ते हो, इनसाइट्स पढ़ते हो, जो भी पढ़ते हो, वहां से बहुत ज्यादा ओवरलैप हो जाता है। तो this is an area where you can save time. UPSC के लिए आप करंट अफेयर्स पढ़िए, majority of your needs of RBI current affairs will be met. क्या मीटिंग नहीं होगी, क्या सेपरेट है when we are talking about current affairs? एक तो स्पॉटलाइट आपको अलग से करनी है जो कि आपको अभी उठाने की जरूरत नहीं है, you can pick it up after notification. जैसे ही आरबीआई को नोटिफिकेशन आए तब आप इसको उठा के आठ दस दिन में खत्म कर सकते हो। The second thing that you have is finance current affairs. Now finance current affairs I would recommend कि आपको यूपीएससी के लिए भी पढ़ना चाहिए, because economy के क्वेश्चंस पंद्रह सोलह होते हैं यूपीएससी के हर बार, और वहां पे फाइनेंस करंट अफेयर्स काफी हेल्प कर सकता है। हम लोग उसको इग्नोर करते हैं क्योंकि यूपीएससी स्टूडेंट्स को इजीली समझ नहीं आते, इसलिए वो पढ़ते भी नहीं है, बट I would recommend कि आपको पढ़ने चाहिए। But nonetheless as of now I am assuming कि ये दोनों अलग हैं, तो ये दोनों आपको अलग से करने पड़ेंगे। Spotlight after notification and finance current affairs, if you spend about thirty minutes daily you can easily cover finance current affairs. Daily पढ़ोगे तो, वीकली पढ़ोगे तो तीन चार घंटे में हो सकता है। So this is number one where we have overlap, और उस ओवरलैप से कनेक्टेड, उस सब्जेक्ट से कनेक्टेड सेपरेट पॉइंट्स भी हमने लिख लिए हैं। This is where you can save time. ये आपको डेली कवर करना ही है anyways for UPSC, simultaneously automatically RBI के लिए प्रिपेयर हो रहा है।
Let's, uh, see how much time this takes, जिससे कि हम I think 1 hour per day is more than enough for this. For now आप एक घंटा निकालेंगे अलग से तो ये कवर हो जाएगा। इसके बाद क्या हमारा सिमिलर है सिलेबस की अगर हम बात करें, when you are covering economic and social issues या फिर Indian economy, something that we call Indian economy when we are preparing for UPSC, that is exactly the same for both these examinations. तो आपको ये साथ में प्रिपेयर करना है, मतलब when you are revising it, covering it up for UPSC, automatically RBI के लिए भी कवर हो रहा है, आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। That is where you save time. मैं एक बोलता हूँ topic based current affairs, TBCA या फिर TBC, जिसमें आपका आता है government schemes, economic survey, union budget, बहुत सारी एनुअल रिपोर्ट्स आती हैं, चाहे वो असर रिपोर्ट हो, आईसीए रिपोर्ट हो, सेंसस हो, ऐसा, ऐसी सारी चीज़ें आप यूपीएससी के लिए भी पढ़ते हैं, नहीं पढ़ रहे हैं तो पढ़नी चाहिए। And these are useful for RBI examination also equally. तो ये भी एक ओवरलैपिंग एरिया हो गया, जो यूपीएससी के लिए तैयारी करोगे ऑटोमेटिकली आरबीआई के लिए भी तैयारी हो जाएगी। थर्ड पॉइंट हो गया। अब हम एक बार, एक बार फिर से आते हैं सेपरेट पे। सिलेबस की बात कर रहे थे हम, ESI is the syllabus which is common, finance and management is the syllabus which is only limited to RBI examination. I would say if you are able to spend 2 hours per day, या फिर वीक में 2 दिन उठा लिया, अ, तीन-तीन घंटे, चार-चार घंटे, पाँच-पाँच घंटे, इस तरह से आप अपना finance and management, if you have not covered it already, you can cover it with by giving a separate time to this this subject. तो सिलेबस की अगर हम बात कर रहे हैं, finance and management is separate, ESI is overlapping, finance and management को आपको 2 घंटे अलग से देने हैं। फिर आता है आपका CSAT, मतलब quant reasoning English. This is overlapping for both these examinations. Believe me or not, CSAT, CSAT का लेवल बहुत बढ़ गया है, because of which a lot of students fail in CSAT also every year. And the same happens with quant reasoning English. A lot of students fail because of not clearing the cutoff in quant reasoning, especially not English, but quant reasoning में सबसे ज्यादा फ्लंक करते हैं। क्यों करते हैं? Not because the paper is too difficult, but because you prepared less. हम लोग इसको इग्नोर कर देते हैं, इसकी तैयारी नहीं करते हैं, ऑटोमेटिकली हमारा रिजल्ट दिखा देता है हमें जमीन पे लाके कि यार ये भी कवर करना चाहिए था, you should have covered it, you somehow ignored it. Okay, ये हो गया हमारा एक और overlapping area for which you can prepare together for both these exams, दोनों में ही अच्छा स्कोर कर पाओगे। अब आते हैं टेस्ट्स।
ठीक है, टेस्ट एक सेपरेट चीज में लिख सकते हैं हम, ओवरलैपिंग में नहीं लिखना चाहिए। So you have to, uh, take practice test for both RBI as well as UPSC regularly. One test every 3 days is more than enough. Uh, हफ्ते में 2 टेस्ट लिखोगे, महीने में 8 टेस्ट हो गए, 2 से 3 महीने हमारे पास, 24-25 टेस्ट हमने लिख दिए, which is more than enough. इतना टेस्ट आप नहीं लिख पाओगे नॉर्मली, तो एक हफ्ते में 2 टेस्ट लिखो, उससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, दोनों आरबीआई और यूपीएससी के लिए। तो अगर हम फाइनेंस एंड मैनेजमेंट के लिए 2 घंटे निकाल रहे हैं अलग से, ओके, टेस्ट के लिए हम let's say, uh, 5 hours per week, okay, per week 5 hours निकाल रहे हैं खाली आरबीआई के टेस्ट के लिए, for example, uh, test plus analysis, मतलब 1 hour every day, that is our average निकल आया हमारा ये। तो अगर आप RBI, if you are thinking of preparing for RBI along with UPSC, और if you are preparing for RBI along with UPSC, सबसे पहले ये ओवरलैप और सेपरेट एरियाज आइडेंटिफाई कर लो as I have done here, and then figure out how much time are you going needing to spend for RBI preparation only. 2, 3, 4 hours, 4 घंटे अगर आप दिन में 8-9 घंटे 10 घंटे पढ़ रहे हो, जो कि नॉर्मली यूपीएससी वाले पढ़ते हैं, एफर्ट तो मानना पड़ेगा, because if you are preparing for 2 cream examination जहाँ पे आप बिल्कुल टॉप लेवल पे जाके बैठते हो, तो एफर्ट तो लगेगा ही लगेगा। अगर आप दिन में 10 घंटे पढ़ पा रहे हो तो उसमें से 4 घंटे आपको अभी से आरबीआई के लिए निकालने पड़ेंगे। 6 hours can be dedicated to UPSC, जिससे आपकी आरबीआई और यूपीएससी दोनों की ही तैयारी हो रही है साथ में। It is not limited to only UPSC. 4 घंटे आप दिन में निकाल सकते हो। If you are already done with finance and management syllabus, या फिर आपने स्पॉटलाइट कर लिया है, या फिर करंट अफेयर्स कर लिया है, या करते रहते हो रेगुलरली, तो फिर ऑटोमेटिकली your time will reduce. I would expect कि फाइनेंस एंड मैनेजमेंट हो गया होगा अभी तक for all the aspirants thinking of writing both these exams together, because हम लोग जुलाई से चला रहे हैं अपना बैच और बहुत सारे यूपीएससी एस्पिरेंट्स हमारे साथ उसमें ये सब कवर कर रहे हैं। ओके, इन एनी केस हो गया है तो रिविजन में भी 1 hour every day you can spend, 4 घंटे से 3 घंटे पे ला सकते हो, दैट्स इट। उससे कम करना थोड़ा मुश्किल है, but this is the amount I should, you should be spending every day. इस साइंटिफिक तरीके से आप चलोगे तो आपकी तैयारी ज़्यादा अच्छे और ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से हो पाएगी, अदरवाइज खिचड़ी पक जाएगी, तुम्हें भी नहीं समझ आएगा मैंने क्या किया पूरे साल में, क्या नहीं किया, सिलेक्शन हुआ तो क्यों हुआ, नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, वो सब समझ में नहीं आएगा। So I would recommend that you follow an approach like this if you're preparing for both these exams together. If you have any questions, any doubts, if you want me to talk about something, कोई confusion है, then you can put it in the comment section below, जिससे कि मैं उसके ऊपर बात कर सकूं। I can understand what other problem students are facing and I can talk about them as well. I'll see you very soon, guys. Uh, till then, take care. Bye-bye. Jai Hind.